वारिस पठान सहाब आपने सुल्या संगीत रागी को वो तो कह रहे हैं कि यहाँ पर रोहिंग्या हैं, बांगलादेशी हैं, उन्हें वोटर लिस्से ही हटा देना चाहिए, क्या होगा पश्च मंगाल में क्या सबसे बड़ा मुद्दा मुसल्मान वोटर ही बन कर उभरेगा कि सुमेरा जी हम लोग डेमोकरसी में यकीन रहते हैं, डेमोकरेटिक कंट्री में रहते हैं, चुनाओ लड़ने का अधिकार जिस तरह भाज़ापा को है, टी-े-म-सी को है, उसी तरह मायम को भी है, हमारी पार्टी भी चुनाओ लड़ेगी, पॉलिटिकल पार्टी है तो जाहिर बात है, चुनाओ तो लड़ेंगे, अब हमारी पार्टी के प्रेसिडेंट जनाब बेरेश्टर असाद उदिन ओवेजी साब ने दो दिन पहले ही, हमारी जो बंगाल की टीम थी, उनको बुलाया था हिदराबाद में, उनके साथ बात किया है, रिपोर्ट मांगी है और अब जो भी चुनाओ की रन नीती होगी, वो पार्टी प्रेसिडेंट की तरफ से आप तमाम के सामने आ जाएगी, और यकीन सी बात है कि हम लोग जब चुनाओ का मुद्धा हमार तो सिंपल है, अब आप खुद देख रहे हैं कि बंगाल में क्या हो रहा है, कि कहीं पर अब नड़ा जी की गाड़ी के ओपर कुछ अटेक हो रहा है, तो अभी आपके टीवी पर दिखाया है कि पुलीस ओफिसर अपने यूनिफोर्म के अंदर चीफ मिनिस्टर साब के कदम चुम रहा है, तो अब ये सब लोग देख रहे हैं अब अटेक होई, जो भी इंक्वा रात दस बजे, टीवी नाइन भारत वर्षपर